हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार बोर्ड के द्वारा रचा गया चक्रव्यूह में वो खुद ही फंस सकता है। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष बात कर रहे हैं। Bihar Tet में 150 अंकों की परीक्षा तो आयोजित किया गया है, लेकिन रिजल्ट जो है 150 अंकों पे जारी नहीं किया गया है। इसी में टीईटी के जब रिजल्ट जारी किया गया है तो आप सब जानते हैं कि टीईटी में तिरासी प्रतिशत अभ्यर्थी जो है फेल हो गए हैं। इसी बात को लेकर के टीईटी में असफल अभ्यर्थी हाईकोर्ट में केस फाइल करने वाले हैं, लेकिन बिहार बोर्ड ने रचा है खुद ऐसा चक्रव्यूह कि वो खुद ही फंस सकता है। साथ ही टीईटी अभ्यर्थियों को गलत प्रश्नों के बदले जो है मार्क्स मिल सकता है। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष का ये कहना है कि Bihar Tet की जो परीक्षा का आयोजित हमने किया है वो आरटीई एक्ट अधिनियम 2009 की धारा 23 की उपधारा सेकेंड के तहत हमने ये परीक्षा का आयोजन किया है। साथ ही एनसीटीई के दिशा निर्देश के अनुसार ही यह परीक्षा का आयोजन हम कर रहे हैं। बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा 2017 ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आप देख सकते हैं बिहार बोर्ड के अध्यक्ष खुद कह रहे हैं। बिहार बोर्ड के साइट पे अभी भी है कि अनिवार्य एवं मुक्त बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 की धारा 23 की उपधारा 2 के तहत राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा घोषित नियमावली के अनुसार कक्षा एक से लेकर के आठ तक के अध्यापक के रूप में नियुक्ति होती हुई टीईटी की परीक्षा पास करना अनिवार्य कर दिया गया है। इसी के संदर्भ में बिहार के प्रारंभिक विद्यालयों में कक्षा एक से लेकर पाँच तक एवं कक्षा छः से लेकर के आठ तक के लिए बिहार प्रारंभिक प्रशिक्षित शिक्षक पात्रता परीक्षा 2017 का आयोजन किया जा रहा है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के तत्वावधान में किया जा रहा है। तो आप देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड का भी ये कहना है कि आरटीई एक्ट अधिनियम 2009 की धारा तेईस की उपधारा सेकेंड के तहत हमने यह परीक्षा का आयोजन कर रहे हैं। साथ ही एनसीटीई के दिशा निर्देश के अनुसार ही यह परीक्षा का आयोजन कर रहे हैं। तो और जैसे कि आप सब जानते हैं कि Bihar Tet की जो आयोजन किया जा रहा है वो इसी पत्र के अनुसार किया जा रहा है। ये पत्र जो आप देख रहे हैं वो एनसीटीई का है, जो कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद, और इसी के तत्वावधान में Bihar Tet का आयोजन किया जा रहा है, जो कि कंपलसरी कर दिया गया है हर एक राज्य को टीईटी की परीक्षा आयोजन करना आरटीई एक्ट अधिनियम 2009 के तहत, साथ ही एनसीटीई के दिशा निर्देश के अनुसार। तो आप देख सकते हैं ये आरटीई एक्ट अधिनियम 2009 और एनसीटीई का दिशा निर्देश। तो एनसीटीई का गाइडलाइन क्या कहता है, एनसीटीई का दिशा निर्देश क्या कहता है, आइए वन की जो परीक्षा आयोजित करना है जो कि कक्षा एक से लेकर के पाँच तक के लिए होना चाहिए। चाइल्ड डेवलपमेंट से आपका 30 क्वेश्चन होना चाहिए, अनिवार्य है 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स का। लैंग्वेज फर्स्ट की बात करें तो 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स का। लैंग्वेज सेकंड की बात करें तो 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स का। वही मैथमेटिक्स की बात करें तो 30 क्वेश्चन 30 मार्क्स का। वहीं इन्वायरमेंटल स्टडीज़ की बात करें तो 30 क्वेश्चन तीस मार्क्स की, यानी कि प्रत्येक खंड से जो है तीस तीस क्वेश्चन पूछना अनिवार्य है। टोटल पचास क्वेश्चन, इन खंडों से आप एक भी क्वेश्चन को कम या ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। एनसीटीई का गाइडलाइन या दिशा निर्देश ये कहता है कि टीईटी की परीक्षा प्रत्येक खंड से कक्षा एक से लेकर अगर पाँच तक आयोजित होता है तो उसमें प्रत्येक खंड से आप तीस प्रश्न पूछ सकते हैं, उससे एक प्रश्न कम या उससे एक प्रश्न ज़्यादा नहीं पूछ सकते हैं। एक सौ पचास अंकों की पूछ सकते हैं, एक सौ पचास प्रश्न। साथ ही आप देख सकते हैं कि पेपर सिक्स टू एट की बात करें तो चाइल्ड डेवलपमेंट में आपको आप देख सकते हैं कि तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स, लैंग्वेज फर्स्ट तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स, लैंग्वेज सेकेंड तीस क्वेश्चन और तीस मार्क्स का। साथ ही आप देख सकते हैं मैथमेटिक्स एंड साइंस अगर होगा इसके टीचर के लिए तो इसके लिए साठ क्वेश्चन जो है साठ मार्क्स का, यानी कि एक प्रत्येक क्वेश्चन के लिए जो है एक मार्क्स मिलेगा और साठ क्वेश्चन रहेगा साठ मार्क्स का। साथ ही सोशल साइंस की बात करें तो इसमें भी साठ क्वेश्चन एक मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा। तो आपने ये देखा कि एनसीटीई का भी ये दिशा निर्देश ये कहता है कि पेपर वन हो या पेपर टू हो, टीईटी की जो परीक्षा है वो प्रत्येक खंड से तीस तीस होना अनिवार्य है, तीस तीस प्रश्न। और साथ ही आप ये भी देख सकते हैं कि ये सोशल साइंस और मैथ में साठ क्वेश्चन जो है अनिवार्य किया गया है, इसे आप एक प्रश्न को कम या ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। टीईटी की परीक्षा 150 अंकों को ही लेना है आपको और रिजल्ट भी उसी के अकॉर्डिंग जारी करना है। आप देख सकते हैं यहाँ। साथ ही आप ये देख सकते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स जो है 60% लाना अनिवार्य है, यानी कि 150 अंकों की परीक्षा आयोजित करना है और 60 परसेंट सिक्सटी परसेंट जो है आपको इसका रिजल्ट इसी के अकॉर्डिंग उसका रिजल्ट भी जारी करना है 60 परसेंट पे। तो Bihar Tet की जो परीक्षा हुई है वो एक से पचास अंकों की तो हुई है, लेकिन रिजल्ट जो जारी किया जा रहा है वो 150 अंकों पे जारी नहीं किया जा रहा है। इसी बात को लेकर के Bihar Tet में असफल अभ्यर्थी हाईकोर्ट में केस करने जा रहे हैं और बिहार बोर्ड के अध्यक्ष इसी सवालों के घेरे में आ सकते हैं कि जब बिहार बोर्ड के अध्यक्ष का ये कहना है कि टीईटी की परीक्षा हमने आरटीई एक्ट अधिनियम 2009 साथ ही एनसीटीई के दिशा निर्देश में अगर ये परीक्षा का आयोजन किए है तो फिर बिहार बोर्ड के अध्यक्ष को फंसना तय है, क्योंकि अगर आपने आरटीई एक्ट अधिनियम और एनसीटीई के दिशा निर्देश के तहत ये परीक्षा का आयोजन किया है तो आरटीई एक्ट अधिनियम ये कहता है कि।